मद्या प्रदेश के खंडवा में रू को कपकपा देने वाला दर्दनाक सड़क हाथसा हुआ है आपको बता दे कि जंपर की बेकाबू रफ्तार ने एक बार फिर दो जिंदगियां खत्म कर दी है खंडवा होशंगाबाद स्टेट हाईवे पंद्रा पर जुमर खाली के पास सुवे दर्दनाक हाथसे में दादी पोती की मौके पर मोत हो गई हाथसा इतना भीशन था कि शवो के अवशेशों को सडक से खुरच कर निकालना पड़ा ये देख मौके पर मौझूद लोगों की रुह काप गई पतादे की बालू रेट से भरा ओवर्ड लोड डंपर हर्दा की तरफ से तेज गती से हरसूत की और आ रहा था तभी बाइक पर सवार पवन में उसकी चोटी बेहन दुरगा वह दादी सावित्री बाई पती लखनलाल अपने घर रायपूर से इंदवाल की तरफ जा रहे थे प्रत्यक्षदर्शों के अनुसार डंपर की टककर से बाईक सवार पवन दस फीट दूर जा गिरा जबकि दादी और बहन को पिछले टायर में करीब सो फीट रोनते हुए ले गया दादी पोती के हाथ पैर वे शरीर के विभिन अंग सड़क पर विखर कर चिपक गए जिन्हें बाद में खुनच कर निकालना गया हरसूत थाना प्रभारी अमित कोरी डायल सो वे 108 एंबुलेंस स्टाफ रफीक सीगड राहुल वर्मा वे पुलिस कर्मियों ने घायल वेशव अस्पताल पहुँचाए हरसूत पुलिस ने डम पर जब्द कर लिया है अरोपी ड्राइवर की तलाश की जा रही है सावित्री भाई अपने पोते पवन वा पोती दुर्गा के साथ हो शंगाबाद के बाबई में अपने रिष्टेदार की शादी में गई थी वहां से गुरुवार शाम रवाना हुए शाम होने के कारण हाथसे के डर से हर्दा के चारुआ में अपने रिष्टेदार के यहां सावित्री भाई वा बच्चे रात में रुखे सुबह सेंदवाल के लिए रवाना हुए थे कुछ देर बाद दुर्गटना हो गई ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सुब्सक्राइब करें घंडे वाल जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिज पैलेस राजगराना और फानेस बैंक्वेट आल जोती गार्डन वोल्ड-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning अपर्फेक्ट वेन्यो फो वेडिंग, लाँचिंग और पार्टी राजगराना और जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइब